हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं सीयूईटी की। तो भाई सीयूईटी के एडमिशंस स्टार्ट हो चुके बहुत सारी यूनिवर्सिटीज के। अब समस्या बस दिमाग में ये आ रही है कि कौन सी यूनिवर्सिटी हमारे लिए बेस्ट हो सकती है। दिक्कत उसी की समस्या का समाधान जो है करने के लिए हमारा एक चैनल सेगमेंट आया है, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, कॉलेज खबरी के नाम से, जिसमें सारी यूनिवर्सिटीज का ओवरव्यू हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, ताकि आपकी जो समस्या है उनका समाधान यही इस वीडियो के माध्यम से सारी यूनिवर्सिटी की जब जानकारी हो जाएगी तो भाई आपकी समस्या दूर हो जाएगी। तो इसको स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो को दोस्तों में शेयर जरूर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि सीयूईटी की हर छोटी बड़ी जानकारी आपको यही इसी चैनल पर सबसे पहले मिल पाए। तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात कर रहे हैं central university of Tamil Nadu. Tamil Nadu university का पूरा ओवरव्यू जो है वो हम यहां पर देखने वाले हैं। और अगर बात करें तमिलनाडु यूनिवर्सिटी की तो Central University of Tamil Nadu है ये, ठीक है, CUTN इसको कहा जाता है, याद रखिएगा। और भाई ये 516 एकड़ में फैली हुई एक भव्य यूनिवर्सिटी है जिसमें 12 स्कूल्स हैं, जिसमें इन स्कूल्स की बात करें तो school of social science and humanities, school of basic and applied sciences, school of mathematics and computer science, school of behavioural science, school of commerce and business management, school of communication, school of education and training, school of technology और school of performing art and fine arts. ठीक है, सो ये सारे के सारे स्कूल्स हैं। इसमें फाइन आर्ट के अलावा स्कूल ऑफ अर्थ साइंस भी है, school of legal studies, school of life sciences, ये सभी के सभी स्कूल्स हैं जो वेरियस Courses अपने अपने फील्ड में प्रोवाइड कराते हैं। अगर बात करें Courses की तो यहाँ पर इंटीग्रेटेड एमएससी कोर्स होता है, बीएससी बीएड कोर्स होता है, इंटीग्रेटेड है ये, एमकॉम, एमटेक, एमए, एमबीए, एमफिल और पीएचडी तक के प्रोग्राम्स ये करवाती है यूनिवर्सिटी। इस यूनिवर्सिटी की बात करें तो इन्होंने एमओयू साइन करके रखा है, कहां कहां से, मद्रास स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से, चेन्नई से और सरदार वल्लभ भाई पटेल साहब international school of textile and management, ये कोयम्बतूर में स्थित है। तो ये भैया एमओयूज के साथ अपने बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से यहां पर उनकी ट्रेनिंग करवाते हैं, इंटर्नशिप करवाते हैं, यानी बहुत बढ़िया काम है। चलिए हाईलाइट्स पे एक बार देख लेते हैं। तो ये जो Central University of Tamil Nadu है ये उन 15 यूनिवर्सिटीज में से एक है जो 2009 में एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के द्वारा स्टैब्लिश करी गई थी एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए, है ना। चलिए कैंपस साइज हमने देख ही लिया है, 516 एकड़ में फैला हुआ ये भव्य कैंपस है। इसको यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया है और ये एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज से भी रिकॉग्नाइज्ड है नेक के द्वारा एक्रेडिशन, और इसके लिए भी इसको यहाँ पर रिकॉग्नाइज्ड नेक के द्वारा किया गया है। इंस्टीट्यूट की बात करें तो Central University है भाई, ये पब्लिक ही है, प्राइवेट तो नहीं है, ऑब्वियस सी बात है। यहाँ पर बहुत सारे एग्जाम, सीयूईटी का एग्जाम है, यूजीसी नेट हो गया, जेआरएफ हो गया, है ना, सीएसआईआर जेआरएफ हो गया, नीट हो गया, इन एग्जाम्स के थ्रू यहाँ पर बहुत सारे एडमिशन दिए जाते हैं। नंबर ऑफ Courses की बात करें तो 30 से ज्यादा Courses यहाँ पर 7 स्ट्रीम्स में कराए जाते हैं, जिन पे हम डिस्कस करेंगे आगे। हाईएस्ट सैलरी 2017 में यहाँ बच्चों को प्लेसमेंट के थ्रू ऑफर करी गई थी 2017 में, कितनी, 13 लाख पर एनम का पैकेज था, ये हाईएस्ट पैकेज हुआ करता था। वेबसाइट, जो वेबसाइट है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारी के सारी जो एडमिशन प्रोसेस करना है वो इसी वेबसाइट के थ्रू करना है। तो CUTN यानी Central University of Tamil Nadu है ना, dot A C dot I N, ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इसी पर आपको रजिस्ट्रेशन करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, यही सारे के सारे मेरिट लिस्ट भी आएंगी, सारी की सारी सीट्स के एलोकेशंस के लिए सारी जानकारी आपको इसी साइट पर मिलने वाली है, तो इसको तो भूलना ही नहीं है। जेंडर इंटेक की बात करें तो को एजुकेशन है, मेल फीमेल दोनों यहाँ पर एक साथ पढ़ते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एप्लीकेशन की अगर बात करें तो वो सारी की प्रक्रिया जो है वो ऑनलाइन कर दी गई है, याद रखिएगा। चलिए स्कॉलरशिप्स की बात कर ले तो हर यूनिवर्सिटी में बेसिक Scholarship हर प्रकार की प्रोवाइड करी जाती है। यहाँ पर मेरिटोरियस स्टूडेंट्स के लिए एकेडमिक एक्सीलेंस को बढ़ाने के लिए क्या किया जाता है, SCs and ST cell establish किया गया है जो बहुत सारी Scholarship प्रोवाइड करता है। और यहाँ पर बेनिफिट के लिए, बच्चों के बेनिफिट के लिए वेरियस गवर्नमेंट स्कीम्स भी चलती, बहुत सारी assist to the student obtaining the scholarship, और असेसमेंट के बाद ही बच्चों को Scholarship प्रदान की जाती है। कोई दिक्कत तो है नहीं इन चीजों में। Courses क्या क्या है, उनकी क्या क्या फी है, उसको हम देख लेते हैं। तो BSc plus MSc integrated course है, 5 ईयर प्रोग्राम है ये, याद रखिएगा। इसकी फी जो है एक साल की अठारह हजार एक सौ छब्बीस रुपए मात्र। और इसके बेसिक Eligibility की बात कर ले तो ट्वेल्थ पास होना जरूरी है, याद रखिएगा। एमबीए प्रोग्राम भी कराते हैं ये, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, चौदह हजार आठ सौ इक्यानवे रुपए एक साल की फी है। ये 2 साल का कोर्स होता है एमबीए का, याद रखिएगा। ग्रेजुएशन अनिवार्य है, उसके बाद ही आप मास्टर प्रोग्राम कर पाएंगे। बहुत बढ़िया। चलिए एमएससी प्रोग्राम अगर आप करना चाह रहे हैं या मास्टर ऑफ साइंस से कोई प्रोग्राम करना चाह रहे हैं तो बाईस हजार पांच सौ बावन रुपए एक साल की फीस है यहाँ पे एमएससी प्रोग्राम की, और ग्रेजुएशन आपकी अनिवार्य है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बीए और एमए ये इंटीग्रेटेड कोर्स है, याद रखिएगा, 5 साल का। <clears throat> इसमें पंद्रह सात सौ चौरासी रुपए जो है एक साल की फीस स्ट्रक्चर यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है, और 12वीं पास होना अनिवार्य है आपका, ये बेसिक Eligibility में आ जाता है। बीएससी और बीएड का ये इंटीग्रेटेड प्रोग्राम है, ये भी याद रखिएगा, इक्कीस हजार चौवन रुपए एक साल की फी है इस प्रोग्राम की और ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है आपका। एमटेक प्रोग्राम अगर मास्टर ऑफ टेक्नोलॉजी आप करना चाह रहे हैं, यानी ग्रेजुएशन के बाद ही होगा ना मास्टर्स, तो भैया इकतीस हजार आठ सौ अठहत्तर रुपए की एक साल की फीस है यहाँ पे, और ग्रेजुएशन आपका बीटेक या बीई होना अनिवार्य है, है ना। MSW master of social worker, ये अगर आप कोर्स करना चाह रहे हैं तो ये भी मास्टर ही कोर्स है, याद रखिएगा। चौबीस हजार आठ सौ छियासी रुपए एक साल की फीस है यहाँ पे, और ग्रेजुएशन अनिवार्य है आपका इस कोर्स के लिए। याद रखिएगा ये जो फीस स्ट्रक्चर है ये एक बार प्लीज क्रॉस वेरीफाई आप खुद से कर लीजिएगा, क्योंकि ये स्ट्रक्चर कई बार चेंज होता रहता है, है ना। एडमिशंस की अगर बात कर लें तो यहाँ पर एडमिशन जो है सभी कोर्सेज के लिए सीयूईटी के एग्जाम के बेसिस पर किए जाएंगे, जो हमें पता है, है ना। और ये भाई इंटीग्रेटेड प्रोग्राम, यूजी पीजी सारे प्रोग्राम्स कंडक्ट करवाते हैं, बहुत सारे ऑफर करते हैं, हमने देखा भी है इसमें, ठीक है। तो अगर यूजी एडमिशन आप चाह रहे हैं तो आपको क्या करना है, यूजी एडमिशन और इंटीग्रेटेड कोर्सेज अगर आप चाह रहे हैं तो उसके लिए ट्वेल्थ लेवल आपका पास होना चाहिए रिलेवेंट स्ट्रीम से, और साठ प्रतिशत के एग्रीगेट मार्क्स होने चाहिए, तभी आप एलिजिबल हो पाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर सीयूईटी का एग्जाम भी देना अनिवार्य है। अगर पीजी में एडमिशन चाह रहे हैं तो कैंडिडेट को क्या करना होगा, सबसे पहले तो बैचलर डिग्री कंप्लीट करनी होगी, ये बहुत जरूरी है अपनी रिलेवेंट स्ट्रीम में, और एटलीस्ट पचपन प्रतिशत मार्क्स आपके होने चाहिए बैचलर डिग्री में, और साथ ही साथ सीयूईटी का एग्जाम भी आपने दिया हुआ होना चाहिए। पीएचडी एडमिनिस्ट्रेशन की अगर आप एडमिशन लेना चाह रहे हैं, पीएचडी प्रोग्राम में डॉक्टरेट करना चाह रहे हैं, तो भैया इसके लिए मास्टर डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए आपकी रिलेवेंट स्ट्रीम में पचपन प्रतिशत मार्क्स के साथ। और भैया यहाँ पर जो भी रिस्पेक्टिव एग्जाम है, सीयूईटी का एग्जाम तो हुआ नहीं है यहाँ पे, है ना, तो भाई नेट का एग्जाम होता है, जेआरएफ का होता है, गेट का होता है, तो इस टाइप के जो एग्जाम है जो इंडिया लेवल के जो चलते हैं पीएचडी प्रोग्राम्स के लिए, वो आपके देने अनिवार्य हैं। उसके साथ ही आपको यहाँ पर एडमिशन के लिए क्वालिफाई हो जाएंगे। तो कैसे अप्लाई करना है आपको भैया, सीयूईटी का एग्जाम तो देना ही है, उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करना है, जिसमें आपकी personal detail, academic detail, communication और अलग जो भी डिटेल्स मांगी गई वो सब फिलअप करना है। और उसके बाद इसकी एक आपको क्या है, अपलोडेड जो कॉपी है उसको स्कैन करके रख लेना है, अपने फोटोग्राफ और सिग्नेचर भी रख लेना है। साथ ही साथ यहाँ पर फी जो है वो ऑनलाइन के लिए आपके, ठीक है। रैंकिंग्स की बात कर लें यहाँ Central University of Tamil Nadu की, तो भैया एनआईआरएफ जो रैंकिंग प्रोवाइड करती है, ओवरऑल रैंकिंग दो हज़ार बाईस में इन्होंने एक सौ एक से एक सौ पचास के बैंड में यहां पर रखा हुआ है किसको, Central University of Tamil Nadu. वहीं यूनिवर्सिटी की रैंकिंग की बात कर लें तो दो हज़ार बाईस की रैंकिंग में पचासीवें नंबर पर ये यूनिवर्सिटी आती है एनआईआरएफ की रैंकिंग के मामले में। ओवरऑल दो हज़ार बीस की रैंकिंग में भी सेम ही क्राइटेरिया था, आप देख पा रहे हैं एक सौ एक से एक सौ पचास के बैंड में लास्ट ईयर मतलब दो हज़ार बीस में भी जो रैंकिंग हुई थी एनआईआरएफ के द्वारा ओवरऑल वही सेम बैंड में इनको रखा गया था, तो बहुत बढ़िया रहा है। Placements की बात कर लेते हैं यहाँ पे लास्ट, जो यूजी फोर ईयर के प्रोग्राम्स है उनके क्या <clears throat> प्लेसमेंट रहे हैं, तो भैया टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट यहाँ पे पचास हुआ कर रहे थे, ये दो हज़ार इक्कीस के सारे के सारे रिकॉर्ड्स बता रहे हैं। तो टोटल यूजी चार ईयर के प्रोग्राम में पचास बच्चे थे, जिसमें से केवल दो बच्चे ही जो है यहाँ पर प्लेस हो पाए हैं। बहुत बढ़िया। मीडियन पैकेज टू पॉइंट फोर एलपीए का रहा है, दो लाख चालीस हजार का वार्षिक सालाना इनको पैकेज दिया गया है। तो बहुत अच्छा रिकॉर्ड तो नहीं है मेरे ख्याल से, सच बताऊंगा। चलिए टॉप रिक्रूटर्स की बात कर ले तो पुराने इनके टॉप रिक्रूटर्स में टीसीएस, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, ये बहुत सारे लोगों को रिक्रूट करती है भैया, है ना। चलिए एसेंचर हो गया, विप्रो हो गया, कैपजेमिनी हो गया, कॉग्निजेंट हो गया, सिटी हो गया, सिटी बैंक है ना, महिंद्रा हो गया, फोर्ड हो गया, आईबीएम हो गया, एचसीएल हो गया, ईवाई हो गया, एसेंचर, इन्फोसिस, आई एमआरबी और एलएनटी, ये सभी के सभी टॉप रिक्रूटर हैं किसके, Central University of Tamil Nadu के। तो भैया यार रिक्रूटर तो बहुत अच्छे हैं, मीडियन पैकेज पिछली बार शायद बहुत अच्छा नहीं गया है, कोई बात नहीं। फैसिलिटीज की बात कर लें तो जो बेसिक फैसिलिटीज हर यूनिवर्सिटीज में होती हैं, जैसे कि स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की, हेल्थ सेंटर, हेल्थ केयर की, library facility, cafeteria, transport, bank and ATM, ये बेसिक फैसिलिटी है जो हर यूनिवर्सिटी में होना ही अनिवार्य है। इसके बिना यूनिवर्सिटी कैसे चल पाएगी, तो ये सारी फैसिलिटीज यहाँ पर अनिवार्य हैं और हैं। और इसी के साथ भी Central University of Tamil Nadu की हमने बात कर ली। अगर अभी भी कोई डाउट आपके दिमाग में बचा हो तो प्लीज कमेंट जरूर करिए ताकि हम उस डाउट को रिजॉल्व कर पाए। और चैनल पर बने रहना दोस्तों, में शेयर जरूर करना है वीडियो को और चैनल की को सब्सक्राइब कर लेना ताकि सीयूईटी की हर छोटी बड़ी जानकारी आपको यही मिल पाए हमारे चैनल पर। तो अगले कॉलेज के ओवरव्यू के साथ मिलेंगे, यूनिवर्सिटी के ओवरव्यू के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.